हरियाणा Group C भर्ती पर विवाद, सीएम वर्सेस चेयरमैन। सीएम कह रहे हैं हरियाणा Group C मेंस का पेपर एक जून को लूंगा, तो चेयरमैन साहब कह रहे हैं मैं तो इस पेपर को पंद्रह जून से लूंगा। आखिर दोनों क्या है विवाद? उससे पहले यदि आप भी हरियाणा के ग्रुप सी या डी की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और अपने पंद्रह नंबर पक्के करना चाहते हैं तो Reasoning के इस बेहतरीन बैच को ज्वाइन करके पंद्रह नंबर पक्के कर सकते हैं। फीस मात्र दो सौ उनचास रुपये, K D hyphen fifty coupon code लगा करके K T D T online education app से इस कोर्स को परचेज किया जा सकता है। कोई क्वेरी है तो दिए गए साइड में व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज छोड़ करके उसको सोल्व कर सकते हैं। और यदि अभी तक वीडियो को लाइक और शेयर करना भूल गए हैं, अवश्य कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना भूल गए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा लीजिए ताकि सबसे पहले सही समय पर अपडेट मिलती रहे। जानते हैं आखिर दोनों के बीच परीक्षा तिथि को लेकर क्या विवाद है। उससे पहले मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा, आपको याद है ना ग्रुप सी मेंस भर्ती परीक्षाओं का पुराना शेड्यूल, जिसमें तेरह मई से भर्ती परीक्षाएं शुरू होनी थी और ये परीक्षाएं चलते चलते आखिर पंद्रह जुलाई तक जानी थी। सबको याद है ना? शायद लगता है आप भूल गए होंगे क्योंकि चेयरमैन साहब भी भूल जाते हैं, आपकी तो औकात ही क्या है। तो तेरह मई से पंद्रह जुलाई तक परीक्षा होनी थी, फिर चेयरमैन साहब को थोड़ी सी भूल हुई, फिर चेयरमैन साहब ने नई परीक्षा देनी शुरू कर, परीक्षा की तिथि देनी शुरू कर दी। कहा तेरह मई से नहीं, ग्रुप सी भर्ती परीक्षा तो हम पंद्रह जून के बाद लेंगे। फिर धीरे धीरे पंद्रह जून की तारीख को भी भूलते हुए नजर आए और कहने लगे कि जो परीक्षा शेड्यूल हमने इक्कीस मई से शुरू किया था वह कुछ कारणों से या एचपीएससी की परीक्षा के कारण इस शेड्यूल को बीस जून के बाद कर दिया है। यानी पंद्रह जून से फिर बीस जून तक आगे खिसक गए और ये भी भूल गए कि वो जो शेड्यूल इक्कीस मई से बता रहे हैं वो तेरह मई से शुरू होना था, इक्कीस मई से नहीं, क्योंकि भूल लग जाती है, हर रोज़ नए बयान दे देते हैं। तो चलते चलते बीस जून तक पहुंच गए। फिर कोई नया इंटरव्यू हुआ, चेयरमैन साहब फिर भूल गए। ये सारे ताज़ा इंटरव्यू इसी महीने के दिखा रहा हूँ, इसी महीने न्यूज़पेपरों को दिए गए इंटरव्यू दिखा रहा हूँ। फिर चेयरमैन साहब थोड़ा सा आगे बढ़ गए, फिर सीईटी के परीक्षा एक जुलाई से तीस सितंबर तक हर शनिवार रविवार होनी बता दी गई। फिर करते करते चेयरमैन ने साहब ने सोचा बहुत हो गया, आगे चले गए हैं, तेरह मई से शुरू हुए थे, एक जुलाई तक जा लिए, फिर वापस पीछे आना शुरू हुए और चेयरमैन साहब ने फिर इंटरव्यू दिया, कहा यार बीस जून के बाद इक्कीस जून से इकतीस जुलाई तक लेना शुरू कर देंगे। फिर और थोड़ा सा पीछे आना शुरू हुए, यानी कहा ग्रुप सी की परीक्षा पंद्रह जून से ही लेना शुरू कर देंगे। यानी एक बार तेरह मई से शुरू होकर आगे एक जुलाई तक गए और करते करते फिर वहां से बैक गियर लगाया और पंद्रह जून तक आ पहुंचे, क्योंकि भूल जाते हैं कि हमने तारीखें दी क्या थी। हर रोज के इंटरव्यू में नई नई तारीखें दी। तो वह आप जानते होंगे कल सीएम साहब महेंद्रगढ़ में जनसंवाद कर रहे थे और उसी जनसंवाद में क्या विचार सीएम साहब ने रखे, ये आज के ताज़ा न्यूज़पेपर में आए हैं। सीएम साहब ने कहा, हम अगले छः माह में पैंसठ हज़ार युवाओं को नौकरी दे देंगे और कहा ग्रुप सी भर्ती के लिए अगले सप्ताह से परीक्षा शुरू कर दी जाएगी। ये सीएम के बयान हैं, ताज़ा बयान है, कल महेंद्रगढ़ में थे, आज न्यूज़पेपर में छपी है कि अगले सप्ताह से परीक्षा शुरू कर देंगे ग्रुप सी मेंस की। आप जानते होंगे यह सप्ताह कल यानी ठीक 28 तारीख को ख़त्म हो रहा है और अगला सप्ताह यदि मैं गिनूं तो अगला सप्ताह उनतीस मई से 4 जून तक चलना है। तो इससे यही संभावना जताई जा रही है कि सीएम साहब का तो यही मानना है कि उनतीस मई से 4 जून के बीच किसी भी दिन हम परीक्षा शुरू कर देंगे। यानी उनतीस मई से 4 जून को मैं मानूं, उनका एक मिड भी मानूं तो 1 जून से सीएम के अनुसार ग्रुप सी मेंस की परीक्षा शुरू हो जाएगी। देख लो, ये लेफ्ट साइड में पूरी डिटेल बताई है किस गांव में हमने कितनी नौकरी दी और भविष्य में कितनी देंगे। और साइड में राइट साइड देखोगे, ये कहा ग्रुप सी भर्ती के लिए एक सप्ताह बाद परीक्षा शुरू हो जाएगी। मुख्यमंत्री ने कहा पैंसठ हजार नौकरियां देंगे और एक सप्ताह में परीक्षा शुरू कर देंगे। और यह परीक्षा, एक बात और भी कही, यह परीक्षा उस महीने में ही ख़त्म भी कर दी जाएगी। यानी सीएम साहब के अनुसार एक जून से शुरू होकर 30 या इकतीस जून तक इस परीक्षा को ग्रुप सी मेंस को ख़त्म भी कर लिया जाएगा। और आगे कहा फिर ग्रुप डी की भर्ती प्रक्रिया शुरू करेंगे और छः माह में पीजीटी व पुलिस भर्ती भी की जाएगी। इन सभी भर्तियों के लिए सरकार ने चार से छः माह का समय निर्धारित किया है। अब युवा असमंजस में फंस गए हैं, युवा भ्रमित हो रहे हैं कि सही चेयरमैन हैं या सही सीएम साहब हैं। चेयरमैन भी अपने नए नए बयान दे करके आखिर पंद्रह जून पे अब आकर के अटक गए हैं। तो सीएम साहब ने नया विवाद शुरू कर दिया। उन्होंने कहा नहीं भाई, आपको तैयारी नहीं करने देंगे, पंद्रह जून कहाँ, हम तो एक जून से ही, यानी ठीक जो अगला सप्ताह परसों से शुरू हो रहा है, हम तो उसी सप्ताह में आपकी ग्रुप सी मेंस की परीक्षा शुरू कर रहे हैं। अब बात ये उठती है आखिर दोनों में से सही कौन है, चेयरमैन साहब सही हैं कि सीएम साहब सही हैं? जहां तक मुझे लगता है दोनों में से कोई भी सही नहीं है। फिर भी वो कहते हैं ना, आप पढ़ते रहिए, परीक्षा चाहे किसी भी दिन लें, क्योंकि एचएसएससी, भाजपा व आरएसएस की माया भगवान भी नहीं जान पाया, ये कब क्या कर दें इनकी कोई भरोसा और तसल्ली नहीं। लेकिन अलग-अलग बयान दे करके युवाओं को जरूर भ्रमित किया जा रहा है। लेकिन आप पढ़ते रहिए, जून में नहीं तो जुलाई, अगस्त, सितंबर कभी तो परीक्षा होगी। अगले तीन चार महीने में जरूर सारी ग्रुप सी डी की परीक्षाएं हो लेंगी। बैच ज्वाइन नहीं किया तो बैच को ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि शिक्षा ही सफलता का मूल मंत्र है। पढ़ेगा इंडिया तभी तो आगे बढ़ेगा India. Thanks for watching this video.